नमस्कार दोस्तों, आजीवन पैसा कमाना पड़ता है आदमी को। हर आदमी पैसा कमाना जाता चाहता है, मगर ये मगर कहां से आ गया भाई? ये मगर बहुत बड़ी चीज है, लेकिन बहुत बड़ी चीज है, लेकिन हर आदमी पैसा कमाना नहीं जानता, हर आदमी पैसा नहीं कमा सकता, हर आदमी बहुत सारा पैसा नहीं कर सक-, कमा सकता, Khoob paisa नहीं कमा सकता, लॉट ऑफ मनी नहीं कमा सकता। पेट भर सकता है, गुजारा चल सकता है, परिवार के सारे सदस्यों को पाल सकता है, यानी छह सदस्य परिवार में माने जाते हैं लगभग मैक्सिमम। आजकल तो चार में ही पूरे हो जाते हैं, मगर छह सदस्य अपन मान के चलें तो उन छह आदमियों का पेट पाल सकता है। कैसे? नौकरी करके, चाहे वो गवर्नमेंट की नौकरी हो चाहे प्राइवेट नौकरी हो। नौकरी नौकरी होती है दोस्तों, नौकरी और एक नहीं करी बराबर है। तो फिर क्या करना चाहिए? नौकरी नहीं करें तो क्या करें? नहीं, नौकरी कीजिए। यदि आपको सरकारी नौकरी अच्छी लगती है सरकारी नौकरी कीजिए। प्राइवेट नौकरी में आप यदि कहीं अच्छे पद पे हैं जरूर कीजिए, मगर मैं उन नौकरियों को नौकरियां नहीं मानता जो सात हजार, नौ हजार, दस हजार, पंद्रह हजार, बारह हजार महीने की नौकरी है। दोस्तों, एक मजदूर सात सौ रुपए से लेकर हजार रुपए रोज तक कमाता है बड़े शहरों में, और मीडियम शहरों में पांच सौ रुपए से लेकर सात सौ रुपए रोज कमाता है। और गांव में तो जब फसल का टाइम आता है हजार बारह सौ रुपए पर डे कमाता है। और ये पढ़े लिखे लोग जो कहते हैं हमने दस साल तैयारी की है, नौकरी नहीं लगी, अब क्या करें, उन लोगों को मैंने आठ से बारह हजार रुपए महीनों पर देखा है काम करते हुए। हाँ, ये जरूर है वो हार्ड वर्क नहीं करते, सॉफ्ट वर्क करते हैं, मगर घर का खर्चा कैसे चलेगा? दो दो बच्चे हो गए, कब की शादियां हो चुकी, परिवार के जो माता पिता हैं वो बूढ़े हो चुके, उनकी जिम्मेदारियां आ गई, तो फिर आजीवन पैसा कैसे कमाएंगे आप? घर परिवार कैसे चलेगा आपको? इसलिए मैं कहना चाहता हूं, यदि आप आजीवन पैसा kamana chahte Hain या आजीवन पैसा कमाने के लिए कोई बिजनेस चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं तीन business Ideas आपको देता हूं जो आपके जीवन की नैया को पार लगा देंगे। इन बिजनेस को यदि आप गांव से करेंगे तो भी इनमें पैसा कमा सकते हैं और शहर से करेंगे तो भी कमा सकते हैं। आप पढ़े लिखे हैं तो भी इन, इन बिजनेसेस को बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। और यदि आप साधारण पढ़े लिखे हैं, दसवीं बारहवीं या बी ए एम ए किए हुए हैं, तो भी इनमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं।
मिनिमम पूंजी से इन बिजनेसेस को किया जा सकता है, मैक्सिमम पूंजी से इन बिजनेसेस को किया जा सकता है और गली मोहल्ले में भी इन बिजनेसेस को किया जा सकता है। दोस्तों, पहला बिजनेस हर घर की जरूरत, हर गरीब और अमीर की जरूरत, कॉस्मेटिक आइटम्स। ये कॉस्मेटिक आइटम्स हर आदमी को जरूरत होती है। सुबह उठने के बाद में आंख खुलने से लेकर रात को सोते समय तक आप इन आइटम्स में से 15 से 20 प्रोडक्ट्स को जरूर यूज करते होंगे। देखिए अपने घर में, देखिए अपने बाथरूम में अटा पड़ा है इन सामान से। और घर में आपके परिवार लेडीज मेंबर्स हैं, उनकी ड्रेसिंग टेबल आप जाकर देखेंगे तो वहां तो सैकड़ों की तादाद में ये आइटम्स हैं। तो फिर कैसे कम हो गया ये बिजनेस, कैसे छोटा हो गया? कुछ लोग कहते हैं सर ये छोटा बिजनेस है। अरे मैं कहता हूं छोटा नहीं है भाई, एक बार इसको करके देखो, छोटे तरीके से करके देखो। मैं नहीं चाहता आप 15 लाख रुपए लगा करके कोई बिजनेस करें और फेल होके तीसरी साल बैठ जाएं। मैं चाहता हूं आप 2-4 लाख रुपए लगा करके ये बिजनेस शुरू करें। अब बात आती है नॉलेज नहीं है। हाँ, नॉलेज नहीं हो बिजनेस नहीं करें। मेरी एडवाइस से, केवल मेरी एडवाइस से बिजनेस नहीं करें। आप अपने किसी फाइनेंशियल एडवाइजर की, चाहे वो आपके माता पिता हो सकते हैं, आपके परिवार का कोई सदस्य हो सकता है, हो सकता है, उनकी एडवाइस लेके जरूर कीजिए, मगर आपको वर्क नॉलेज होना चाहिए। यदि नॉलेज नहीं है इस बिजनेस में आपके बाल कतरते देर नहीं लगाते लोग, बिना कैंची के आपकी कटिंग कर देंगे परचेजिंग में। और जो अच्छा परचेजर नहीं हो सकता वो अच्छा सेलर नहीं हो सकता। बात आती है इनमें प्रॉफिट कितना होता है। दोस्तों, ये बिजनेस ऐसा है, इस बिजनेस में 1 रुपए के 2 रुपए बन सकते हैं। इस बिजनेस में 100 रुपए में 5% कमा सकते हो और इस बिजनेस में 100 रुपए के प्रोडक्ट आपको 10 रुपए मिल सकते हैं, मगर ऑल एवरेज आपको 15 से 20% का मार्जिन हो सकता है। और यदि ये भी आपका मार्जिन नहीं बैठे तो 10 से 12% तो किसी के बाप का नहीं है। बात आती है दूसरा बिजनेस जो मैं बताना चाहता हूं, बात बीच में मैं भूल गया। ये बिजनेस यदि आपने एक बार शुरू कर लिया, आजीवन आपको दूसरा बिजनेस चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। इसलिए मैं इस बिजनेस का नाम मैंने आजीवन पैसा कमाना दिया है। दूसरा बिजनेस, जिसमें आप बहुत पैसा कमा सकते हो, Khoob paisa कमा सकते हो, और दुनिया Khoob paisa कमा रही है। Khoob paisa पड़ा है दुनिया में, कोई बटोरने वाला, कोई लेने वाला नहीं है। दोस्तों, वो बिजनेस है जनरल स्टोर। वही बात आती है, गरीब को जरूरत है इन आइटम्स की, अमीर को जरूरत है। धीरूभाई अंबानी जी के बेटे मुकेश अंबानी को भी इन प्रोडक्ट्स की जरूरत पड़ती है, और एक झोपड़ी में रहने वाले आदमी को भी सुबह इन चीजों की जरूरत पड़ती है। आंख खुलने के साथ में आपको चाय की जरूरत पड़ती है, और चाय में जो प्रोडक्ट्स डाले जाते हैं वो सभी इन जनरल स्टोर्स की दुकानों में मिलते हैं। सुबह नाश्ते में आपको कुछ चाहिए, 50% लोग जनरल स्टोर से सामान लाकर नाश्ता करते हैं, जहां व्यवस्था नहीं होती है। और दिन भर खाने के लिए आपको जो चीजें चाहिए वो भी जनरल स्टोर में होती हैं। इसको जनरल स्टोर बोल सकते हो आप, किराना स्टोर बोल सकते हो, ग्रोसरी स्टोर बोल सकते हो। इसके साथ आप इसमें दूध, दही, छाछ, लस्सी, ऐसे एक नहीं सैकड़ों प्रोडक्ट्स रख सकते हो। आजकल तो ठंडा वंडा, मतलब कितने नाम बताऊं आपको। तो ऐसे प्रोडक्ट्स जिनका आम आदमी ग्राहक है, बहुत अच्छी कमाई दे सकते हैं। बात आती है इन्वेस्टमेंट कितना होता है। यही 2 से 5 लाख रुपए में आप शुरू कीजिए इस बिजनेस को, और एक नौकरी से ज्यादा, नौकरी से दुगना, नौकरी से 5 गुना, नौकरी से 10 गुना और नौकरी से 100 गुना तक कमाई कर सकते हो। मैं उस नौकरियों की बात कर रहा हूं जो आप 10वीं 12वीं पास करके 7,000, 2,000, 9,000, 12,000 रुपए में लगे हुए हो। कैसे भी करके एक छोटा सा बिजनेस कर लीजिए, और वो बिजनेस आपकी आने वाली 3 पीढ़ियों तक चलता रहेगा। मैं गारंटी के साथ कहता हूं आपको, कभी बंद नहीं होंगे ये बिजनेस। आपके दादाजी के टाइम में ये बिजनेस चलते थे, आपके पिताजी के टाइम में ये बिजनेस चलते थे, और आपके टाइम में चल रहे हैं। आप घर से ज्यों ही बस स्टैंड की तरफ जाते हैं, इस बिजनेस की सैकड़ों दुकानें आपके रास्ते में आती हैं। कभी आपने सोचा ही नहीं, कोई नया बिजनेस नहीं है, मगर करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है। तीसरा बिजनेस, हर माता बहना की जरूरत है, हर घर में इन प्रोडक्ट्स की जरूरत है। ऐसा कोई घर नहीं मिलेगा थ्रू आउट इंडिया, चाहे वो बंगाल हो, बिहार हो, गुजरात हो, राजस्थान हो, केरल हो, मध्य प्रदेश हो, साउथ, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, सभी जगह इनके प्रोडक्ट्स की डिमांड होती है। माताओं बहनों के लिए हाथों में कंगन और चूड़ियां, बहुत पसंद की जाती है। हर ओकेजन पर इनके अलग अलग ब्रांड काम में लिए जाते हैं अलग अलग डिजाइन और क्वालिटी काम में ली जाती है, अलग अलग कलर के काम में लिए जाते हैं, अलग अलग फैंसी आइटम्स होते हैं इनमें। तो चूड़ी और कंगन ये बहुत जोरदार बिजनेस है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट में आप शुरू कर सकते हो। इस बिजनेस को आप पच्चीस हजार रुपए से शुरू कर सकते हो। ध्यान से सुनिए, आप कहेंगे दादाजी पच्चीस हजार में कोई बिजनेस होता है? हाँ, हो सकता है। आप एक बड़ा सा झोला ले लीजिए, बैग जिसको कहते हैं, और पच्चीस हजार का प्रोडक्ट अलग अलग टाइप के डाल लीजिए और गली मोहल्ले में फेरी देकर बेच सकते हैं आप। मैं गारंटी के साथ कहता हूं, आप जो दस बारह हजार रुपए की नौकरी करते हैं उससे तीन गुने पैसे आप कमाने लग जाएंगे पहले महीने। विश्वास नहीं होता एक बार मेरे कहने से ही करके ले लीजिए। क्या रखा है खोने में, कितना खोएंगे आप? पच्चीस हजार का प्रोडक्ट खरीदने के लिए बोल रहा हूं और उन पच्चीस हजार के पचास हजार रुपए कर लेंगे आप। देखिए कमाल, कितने दिन में, दो चार पांच दिन में, यदि आप मेहनती हैं, यदि आपके पास बाइक है, गली गली में घूम के बेचेंगे, दुगना प्रॉफिट है इनमें। शो का जो चूड़ी कंगन आते हैं वो दो सौ में बिकते हैं। कहीं कोई इन पे लिखा हुआ नहीं होता, कोई गारंटी वारंटी की बात जरूरत नहीं है, कोई इसमें वो डेट फिक्स नहीं है कि ये वहां एक्सपायर हो जाएगी डेट। केवल आपको बेचने की कला आनी चाहिए, खरीदने की कला आनी चाहिए। डिजाइन आजकल कौन सी चल रही है, लेटेस्ट ट्रेंडिंग कौन सी है, वो आपको खरीदनी होती है। दोस्तों, यदि आप तीनों बिजनेस में से कोई भी एक बिजनेस थोड़ी सी झिझक मेट कर, मेरे से नहीं होगा, मैं कर नहीं पाऊंगा, घाटा लग जाएगा, ये सारी बातों को अलग पटक देंगे और ये सोचते हुए दुनिया क्या कहेगी, बड़े बाप का बेटा हूं, नहीं कर पाऊंगा, अच्छा नहीं लगता, मेरे ससुराल वाले पूछेंगे क्या कहूंगा, चूड़ी कंगन बेच रहा हूं। अरे देखिए, बड़े बड़े धन्ना सेठ बेच रहे हैं, बड़े बड़े स्टोर्स खुल रहे हैं, लाखों नहीं करोड़ों रुपए लगा करके लोग इनके प्रोडक्ट बेचते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं। क्या वो धन्ना सेठ ऐसे ही थोड़ी बने हैं? पैसा कमाया है उन्होंने। आप भी कमाने की कोशिश कीजिए। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। नमस्कार।